ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगे हो सीने में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Akash academy point में। तो प्यारे साथियों, आज का ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने सारे विद्यार्थी नवोदय एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Class9th के लिए, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। आप लोगों के लिए दोस्तों लेकर आए हैं science का मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, जो कि आप लोगों के 10 February के एग्जाम में डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चंस यहाँ से देखने को मिलेगा। तो सेशन को आप लोग कंप्लीट देखने की कोशिश करें। और ये जो है ना, जो कि आप लोग एग्जाम 2024 में होगा, इसके लिए आप लोगों के पास ये जो वीडियो है रामबाण साबित होगी। इसके लिए आप लोग और एक चीज़ बताना चाहेंगे कि आप लोग हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल के साथ अभी कभी जुड़ जाएं, क्योंकि इसका पीडीएफ आप लोग को वहीं पर मिल जाएगा। जितने सारा क्वेश्चन कराऊंगा सभी का पीडीएफ आप लोग को वहां पर मिल जाएगा। देखिए सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग के क्वेश्चंस को देखते हुए प्रश्न जो है ना, मतलब जो पूछे जा रहे हैं, ठीक है, जो आप लोग के पास पी वाई क्यू यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखते हुए सारे क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड किए गए हैं। तो आप लोग इस सेशन को देखिए, आप लोग का ये हमारा क्लास नंबर 1 है। ऐसे ही हमारे पास वीडियो जो है ना आता जाएगा अगर आप लोग का सपोर्ट और प्यार रहता है, ठीक है। तो चलिए हम सेशन को शुरू करते हैं बिना देर किए। और अगर आप लोग हमारे चैनल के लिए न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आप लोगों को मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, Jnv 2024 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग कंप्लीट वीडियो को देखने की कोशिश करें, ठीक है। ये Class9th के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी जो है ना ये हेल्पफुल वीडियो होने वाला है। तो देखिए हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन कैसे पूछा गया यहाँ पर देख लीजिए। पहला जो क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, ठीक है। आप लोग यहाँ पर हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन को हम हाईलाइट कर दे रहे हैं ताकि आप लोग अच्छे तरीके से दिखेगा। क्वेश्चन क्या है कि जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर नियमित रूप से उगाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं। तो दोस्तों एक ऐसे जो है ना क्या बोले, एक ही किस्म के पौधे जो कि बड़े पैमाने पर उगाते हैं तो ही तो हमारा जो है ना फसल होता है ना दोस्तों। वही क्या होता है, किसी भी फसल को हम लोग बड़े पैमाने में उगाते हैं, नहीं तो आपके पास ऑप्शन नंबर आपके पास क्या होगा, option number B right answer हो जाएगा। ये जो ऑप्शन नंबर बी देख पा रहे हैं ये आपके पास बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा। तो आप लोग इसे जो है ना कॉपी पे हर एक क्वेश्चन को आप लोग कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। जब आप लोग एग्जाम दे रहे होंगे तो मिला लेना क्वेश्चन कितना फंस रहा है, ठीक है। तो ये हमारा क्लास नंबर 1 है। इसी प्रकार से अगर आप लोगों का सपोर्ट रहता है तो क्लास नंबर 2 3 इस प्रकार से हमारा आता जाएगा अगर आप लोग कमेंट करेंगे अभी से, ठीक है। जो आपके पास एक महीना जो भी समय है आपके पास उससे बहुत अच्छा जो है ना तैयारी आप कर सकते हो, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन के रूप में क्या पूछा जा रहा है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो राइजोबियम नामक जीवाणु है किस फसल के जड़ में पाया जाने वाला ग्रंथि में उपस्थित होता है, ये चीज़ आपको बताना है। तो राइजोबियम नामक जो जीवाणु है वो कौन से फसल के जड़ में पाए जाते हैं, है ना, जड़ में पाए जाने वाला ग्रंथि किस में उपस्थित होते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, आपके पास फलीदार फसल आपके पास बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे तो अगला क्वेश्चन क्या है कि ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाने वाली फसल, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट, आप लोग जल्दी से इसे नोट कर लीजिए। क्या है कि ग्रीष्म ऋतु, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, क्वेश्चन को आप लोग ध्यान देंगे। यहाँ पर साफ साफ बताया जा रहा है कि ग्रीष्म ऋतु में, ठीक है, तो ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाने वाला फसल कौन सा होगा, तो आपके पास यहाँ पर जायद फसल होगा दोस्तों, आपको पता होगा, तो option number C right answer होगा। इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। और दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स जो आप लोग का खुला हुआ है, ठीक है, नीचे जो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है इसमें आप लोग जल्दी से कमेंट करेंगे कि सर हम लोगों को सेट टू भी चाहिए, जल्दी से कमेंट करेंगे ताकि आप लोगों को हम बहुत जल्दी सेट टू भी प्रोवाइड करवा देंगे science का, ठीक है। उसके बाद मैथमेटिक्स का मैंने दो तीन वीडियो दिया था, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप लोग उसी प्रकार से सपोर्ट दिखाइए, है ना, तो आप लोगों को वीडियो का बार बार आप लोग इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। देखिए अगला सवाल आप लोगों से क्वेश्चंस के रूप में क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पर ध्यान से सुनेंगे। क्या बोल रहा है कि जंतुओं द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ, ठीक है, तो यहाँ से कौन सा जो है चीज़ें हैं जो कि आप लोग का जंतु द्वारा खाद्य पदार्थ होता है, तो कौन सा होता है आप खुद बताइए, है ना। यहाँ पर देखिए चावल, ये तो जंतु द्वारा नहीं होता है, फल भी नहीं होता है, दाल भी नहीं होता है, ये तो आप लोग के पास अलग चीज़ें हैं नहीं। लेकिन ये शहद को देखोगे जो कि आप लोग के पास जंतुओं द्वारा प्राप्त होता है, है ना, शहद, तो ऑप्शन नंबर आपके पास क्या हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। ये जो बी है, बी आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा कंसेप्ट यहाँ पर लगाओ, है ना, कंसेप्ट लगाओ, आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। इससे और ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या है कि ध्वनि संचरित हो सकती है। ऑप्शन नंबर एक है केवल ठोसों में, option number B C D देख लीजिए, है ना, चढ़ने केवल द्रव में, ठीक है, सिर्फ यहाँ पर ये दोस्तों थोड़ा सा गलत है, चलो केवल द्रव्य में, केवल वायु और गैस में, ठोस द्रव एवं गैस में। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपल देखिए क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछ रहा कि ध्वनि, ठीक है, ध्वनि है ना, तो ध्वनि संचरित होती है, तो ये आपको पता होगा कि ये किस रूप में संचालित होती है, है ना, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ये आपके पास जो है, आपके पास option number D right answer होगा। यहाँ पर देखेंगे तो आ, आप लोगों को पता चल जाएगा कि यहाँ पर देखेंगे तो ठोसों में भी होता है, द्रव्य में भी और गैसों में भी जो है ना ये ध्वनि संचरित हो सकती है, आपको पता होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने बताया ना, ये सेट आप लोग के पास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट डाउन कर लीजिए हर एक क्वेश्चन को, ठीक है। और सेट टू अगर आप लोग का डिमांड आता है तो सेट टू भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। क्या है, अप्रिय ध्वनि को क्या कहते हैं, तो आपको पता होगा, इसका right answer option number B हो जाएगा, तो शोर आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है कि आवर्तकाल, ठीक है, आवर्तकाल का जो मात्रक होता है, इसका जो यूनिट होता है, ठीक है, आवर्तकाल का आप लोगों को क्या पूछ रहा है यहाँ पर, यूनिट पूछ रहा है, ठीक है, यूनिट यानी कि मात्रक पूछ रहा है। तो आवर्तकाल का जो मात्रक होता है वो सेकंड होता है, option number C correct answer हो जाएगा। वहीं बात करें अगले सवाल की और, तो यहाँ पर अगला सवाल देखिए क्या बोल रहा है, यहाँ पर सिंपल सवाल है कि इनमें से किसकी आवाज़ की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। तो दोस्तों छोटे बच्चे, आप लोगों को पता होगा कि छोटे बच्चे की आवाज़ जो है ना, इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका option number A correct answer हो जाएगा। यहाँ पर छोटे बच्चे के राइट आंसर आपके पास हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इनमें से किसकी आवाज़ की आवृत्ति यहाँ पर पूछ रहा है ज़्यादा होगा तो छोटी बच्ची की, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर नौ देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नौ में सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा है कि पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति क्या होती है। फ्रीक्वेंसी यहाँ पर आप लोगों से सिंपल देखिए, सिंपल एज that कि जो पराश्रव्य ध्वनि है ना, इसकी आवृत्ति क्या होता है ये पूछ रहा है, कितनी होती है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा कि जो पराश्रव्य ध्वनि है इसकी आवृत्ति जो होती है ये आपके पास ऑप्शन नंबर आपके पास क्या होगा, ऑप्शन नंबर आपके पास यहाँ से हो जाएगा बी करेक्ट आंसर हो जाएगा दो हज़ार एच जेड यानी कि हर्ज से कम, ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आंतरिक निषेचन किसमें होता है? तो दोस्तों आंतरिक निषेचन जो है मानव शरीर में होता है। देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आप लोगों से, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है कि वे जंतु जो सीधे शिशु जन्म ना देकर अंडे देते हैं उन्हें क्या कहते हैं?
ठीक है।
तो उसे कहते हैं अंड प्रयोजक, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपके पास ए करेक्ट आंसर होगा। वहीं बात करें तेरह नंबर सवाल की, तो तेरह नंबर सवाल में क्या बोल रहा है ध्यान से आप लोग देखिए। सवाल के रूप में पूछ रहा है यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर है कि एक युग्मनज में पाया जाने वाला केंद्रकों की जो संख्या है वो कितनी होती है, तो एक इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, जो जो जंतु अपने जैसे शिशु जन्म देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे हम लोग बोलते हैं जारायुज, यानी कि ऑप्शन नंबर आपके पास क्या आंसर होगा, option number B correct answer हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है? तो दोस्तों यहाँ पर हाइड्रा करेक्ट आंसर होगा, है ना, हाइड्रा करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिस चीज़ को आप लोग को याद रखना है। और नीचे आप लोग हो सकता है क्वेश्चन आप लोग को होमवर्क दे रहे हैं कि ईस्ट जो है, ईस्ट में आप लोग का जो है ना किस विधि द्वारा जनन होता है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह में पूछ रहा है कि निम्न में ऐसे जो है ना कौन प्रदीप्त वस्तुएं हैं, तो यहाँ पर सूर्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सूर्य जो कि एक प्रदीप्त वस्तुएं हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि वह पदार्थ जो स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करता है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे हम लोग कहते हैं प्रदीप्त वस्तुएं, जिसका स्वयं का प्रकाश होता है, है ना, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन अप्रदीप्त वस्तु, ठीक है, तो अप्रदीप्त वस्तु यहाँ पर दर्पण करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि मानव की सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और यहाँ से ये वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, यहाँ से यहाँ से हो सकता है कि आप लोगों से जो है न्यूनतम पूछ लें, ठीक है, आप लोगों से हो सकता है कि न्यूनतम पूछ लें, ठीक है। तो न्यूनतम में क्या होता है, ध्यान से ध्यानपूर्वक आप लोगों को देखना है, ठीक है, ध्यानपूर्वक अगर देखोगे तो क्लियर होगा। तो न्यूनतम की बात करें तो ये 25 सेंटीमीटर होती हैं। अगर अगर आप लोगों से पूछ रहे कि दीर्घ यानी कि दूर, दूर में क्या होता है, तो इसकी दूर में इन्फिनिटी होता है, जो कि दूर में होता है, ठीक है, दूर में होता है, ठीक है। चलिए इसके अकॉर्डिंग क्या आंसर होगा, न्यूनतम पूछा था, ठीक है, अधिकतम पूछेगा तो अनंत होगा, है ना, तो इसका option number B correct answer हो जाएगा। लेकिन ऑप्शंस को देख लीजिएगा, ऑप्शन जैसे इस प्रकार से दे देगा पच्चीस मीटर, बी में दे देगा पच्चीस सेंटीमीटर, ठीक है, पच्चीस सेंटीमीटर, तो दोस्तों हड़बड़ी में आप लोग गलत मत करके आइएगा, इसको मत टिक कर दीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, इस प्रकार से आप लोग करके आइएगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन क्या है कि परावर्तन, ठीक है, जो प्रकाश का परावर्तन होता है इसके कितने नियम हैं? तो प्रकाश के परावर्तन के दोस्तों दो नियम होते हैं, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस चीज़ को आप लोग अभी याद रखेंगे। परावर्तन, प्रकाश के परावर्तन का मतलब क्या हो अगर समझना चाहें तो कुछ इस प्रकार से आपके पास एक पृष्ठ होगा, है ना, इस प्रकार से पॉलिश किया हुआ एक पृष्ठ होगा। यहाँ पर क्या होता है, कंसेप्ट को थोड़ा सा ध्यान देंगे। इस प्रकार से प्रकाश आता है, फिर टकरा कर जो है वापस चला जाता है। तो ये जो आया इसे बोलते हैं आपतित किरण, ठीक है, ये होता है परावर्तित किरण। और इसके बीच में एक अभिलंब भी दिया जाता है, ठीक है, अभिलंब भी होता है, ठीक है, एक अभिलंब दिया जाता है। तो ये और ये, ठीक है, दोनों कोण जो है आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे कि एक सतह है हमारा, पॉलिश किया हुआ सतह है जिसमें प्रकाश आता है, फिर जो है टकरा कर वापस चला जाता है। इस प्रक्रिया को दोस्तों हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश के परावर्तन बोलते हैं, है ना। इसके दो नियम भी होते हैं, जैसे कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब पर डाला गया, ठीक है। यहाँ पर अभिलंब जो है तीनों एक ही तल में होते हैं, ठीक है। और एक आप बोल सकते हैं आपतन कोण और परावर्तन कोण दोस्तों ये क्या होते हैं, आपस में सदैव बराबर होते हैं, यानी कि आप लोग समझ गए, ठीक है। चलो ये था आज का वीडियो, आप लोगों से फिर मिलेंगे नए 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 कंसेप्ट के साथ। और मैथमेटिक्स का वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप दोनों वीडियो को देख लेंगे। और अगर आप लोग इस साल इस मतलब वीडियो में सपोर्ट और प्यार रहता है तो आपको वीडियोज मिलेंगी, बहुत अच्छा अच्छा वीडियोज आप लोग को दी जाएंगी। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।